Very very welcome to all my dear exam fighter family members. साथियों, jssc cgl 2022 एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण 10 MCQ special Jharkhand Jharkhand GK आपके सामने एमसीक्यू फॉर्मेट में, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन फॉर्मेट में रेडी है और ये पर डे इवनिंग को आपको मिलने वाला है। तो पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन है, झारखंड राज्य का क्षेत्रफल कितना है? झारखंड राज्य का क्षेत्रफल कितना है? तो झारखंड राज्य का क्षेत्रफल के लिए कौन सा राइट आंसर होगा? इसका राइट आंसर होगा सी, उनासी हजार सात सौ चौदह वर्ग किलोमीटर। इसे आप लोग याद रखेंगे, ये क्वेश्चन ऑलवेज इंपॉर्टेंट है। झारखंड का क्षेत्रफल कितना है? उनासी हजार सात सौ चौदह वर्ग किलोमीटर। और ये सब क्वेश्चन याद रखना ही चाहिए क्योंकि ये कभी बदलता नहीं है, ये फिक्स है और कोई दिक्कत नहीं इसे याद करने में। ये डाटा भी फिक्स रहता है हमेशा, ये चेंज होने वाला डाटा नहीं है। अगला क्वेश्चन, झारखंड का राजकीय पशु क्या है? झारखंड का राजकीय पशु क्या है? झारखंड का राजकीय पशु है हाथी। लगेगा कि ये सब वाला क्वेश्चन इजी है, लेकिन एग्जाम में लोग इजी क्वेश्चन ही गलत कर देते हैं, इसीलिए ये रिकॉल करना जरूरी है। और आज पहला एमसीक्यू है, इसीलिए थोड़ा इजी से हम लोग स्टार्ट करें, फिर धीरे धीरे इसमें टफ की ओर भी बढ़ेंगे। तो झारखंड का राजकीय पशु हाथी है। ये सारे क्वेश्चन मिल ही जाते हैं आपको, ट्रेडिशनल क्वेश्चन है, ये किसी भी एग्जाम में आपको मिल सकते हैं जो झारखंड राज्य से संबंधित हो। तो इसीलिए आपको लोग हल्के में नहीं लेना है इन सारे क्वेश्चन को। हम लोग स्टार्टिंग कर रहे हैं, आज इन सारे बेसिक क्वेश्चन को भी लेके चलना है। अगला क्वेश्चन आप देख रहा, देख पा रहे होंगे, झारखंड का राजकीय फूल क्या है? झारखंड का राजकीय फूल क्या है? तो झारखंड का राजकीय फूल आपका पलाश है। झारखंड का राजकीय फूल है पलाश। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, झारखंड का राजकीय वृक्ष क्या है? झारखंड का राजकीय वृक्ष क्या है? वृक्ष, तो झारखंड का राजकीय वृक्ष है शाल। झारखंड का राजकीय वृक्ष शाल। अगला क्वेश्चन, झारखंड का राजकीय पक्षी क्या है? झारखंड का राजकीय पक्षी क्या है? तो झारखंड का राजकीय पक्षी है दोस्तों कोयल। झारखंड का राजकीय पक्षी है कोयल। अगला क्वेश्चन, झारखंड राज्य का सबसे बड़ा नगर कौन सा है? झारखंड राज्य का सबसे बड़ा नगर कौन सा है? तो झारखंड राज्य का सबसे बड़ा नगर जमशेदपुर है। कुछ लोग रांची को मार देते हैं, ठीक, कुछ स्टूडेंट रांची को सबसे बड़ा शहर समझ लेते हैं क्योंकि वो झारखंड की राजधानी है। ऐसा नहीं है, सबसे बड़ा शहर जमशेदपुर है पूरे झारखंड का। अगला क्वेश्चन, झारखंड में अबरक की खानें कहाँ पाई जाती है? अबरक की खानें झारखंड के किस जिले में पाई जाती है? तो इसका राइट आंसर होगा कोडरमा। झारखंड में अबरक की खानें कहाँ पाई जाती है? कोडरमा। अगर कोडरमा ऑप्शन नहीं रहे तो हजारीबाग भी आप मार सकते हैं, हजारीबाग में भी मिलता है, लेकिन अगर कोडरमा है तो ज़्यादा कोडरमा में मिलता है, इसलिए इसका राइट आंसर कोडरमा होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
अगला है झारखंड में कोल विद्रोह, झारखंड में कोल विद्रोह किस वर्ष हुआ था? बिल्कुल बहुत ही फेमस विद्रोह था कोल विद्रोह, जो कि बुद्धो भगत के नेतृत्व में हुआ था और झारखंड में ये हुआ था कब? 1831 में। अगर पूछे किसके नेतृत्व में, तो बुद्धो भगत। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है झारखंड में पहली जनगणना किस वर्ष हुई थी? यानी झारखंड क्षेत्र में पहली जनगणना किस वर्ष हुई थी? तो झारखंड क्षेत्र में पहली जनगणना लॉर्ड मेयो, जो कि भारत की में भी पहली जनगणना जो हुई थी लॉर्ड मेयो के काल में, वो ईयर था 1872। अगर आपसे पूछा जाए भारत में पहली जनगणना कब हुई थी, तो 1872 वहाँ भी होगा। तो झारखंड भी भारत का ही पार्ट है, उस वक्त बिहार के अंतर्गत था। तो हमारा जो यहाँ पर झारखंड में कब पहली जनगणना हुई थी, तो वो भी आंसर 1872 ही होगा। लेकिन आपसे ये पूछा जाए झारखंड राज्य निर्माण होने के बाद पहली जनगणना कब हुई थी, तो वो हमारा 2001 होगा साथियों, याद रखिएगा। अगर आपसे क्वेश्चन में ये पूछा जाए झारखंड निर्माण के बाद पहली जनगणना कब हुई थी, तो वो 2001। और यहाँ पे ऑप्शन में 2001 है भी नहीं, तो इसलिए हम लोग 2001 के बारे में सोचना नहीं है। यहाँ पे क्वेश्चन के अकॉर्डिंग 1872 होगा। और हम लोग जानते हैं कि पूरे भारत में पहली जनगणना लॉर्ड मेयो के काल में 1872 में आरंभ हुई थी, जबकि नियमित जनगणना अगर आपसे पूछा जाए नियमित जनगणना, तो 1881 लॉर्ड रिपन के काल में। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है महिला वर्ष 2011, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार झारखंड में महिला साक्षरता दर कितने प्रतिशत है? 2011 की जनगणना के अनुसार पूछा जा रहा है, क्योंकि 2021 में जनगणना होना था लेकिन कोविड के चलते जनगणना अभी रुका हुआ है, वो नहीं हो रहा है। इसीलिए जो भी आपका क्वेश्चन पूछा जाएगा एग्जाम में सेंसस से, आप याद रखिएगा वो 2011 का डाटा पूछा जाएगा। इसलिए 2011 के सेंसस को जरूर से जरूर करके जाना है और झारखंड को तो बिल्कुल रट जाना है। झारखंड का सेंसस 2011 का 21 में होना था, अभी नहीं है, तो आपको पुराना डाटा ही याद करना है। तो क्वेश्चन में पूछा गया 2011 की जनगणना के अनुसार झारखंड में महिला साक्षरता दर कितनी थी? तो झारखंड में महिला साक्षरता दर 2011 के जनगणना के अनुसार पचपन दशमलव चार, पचपन दशमलव चार, डी नंबर इसका राइट आंसर है। महिला साक्षरता दर पचपन दशमलव चार, डी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। झारखंड की उत्तर कोयल नदी, झारखंड का उत्तरी कोयल नदी, इसको कोयल नदी बोल लिखा गया है लेकिन इसको कोयल नदी पढ़ना है। झारखंड का उत्तरी कोयल नदी का उद्गम कहाँ है, कहाँ से निकलता है उत्तरी कोयल नदी? तो उत्तरी कोयल नदी मध्य रांची के पठार से निकलती है। इसका राइट आंसर सी होगा।
अगला नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो आपके सामने रेडी है। झारखंड राज्य की स्थापना के समय झारखंड में कुल कितने जिले थे? मीन्स जब 2000 में 15 नवंबर 2000 को झारखंड राज्य की स्थापना हुई, स्थापना के समय कुल कितने जिले थे? तो स्थापना के समय कुल कितने जिले थे? तो इसका राइट आंसर है स्थापना के समय 18 जिले थे। और वर्तमान में कितने हैं? अगर वर्तमान में पूछा जाएगा तो 24 और स्थापना के समय 18। तो ये थे झारखंड से संबंधित 10 महत्वपूर्ण multiple choice question Jharkhand GK. ये आपको पर डे मिलेगा और इसी तरह एमसीक्यू फॉर्मेट में। उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आपके लिए काफ़ी फायदेमंद रहा होगा और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। All the best, good night.